हेलो my dear student, आज हम बात करेंगे फॉरेस्ट रिसोर्सेज के बारे में, जो कि आपका एनवायरमेंटल साइंस का यूनिट वन का सब टॉपिक है। तो चलिए विदाउट डिले हम बात कर लेते हैं फॉरेस्ट रिसोर्सेज की। फॉरेस्ट रिसोर्सेज यानी कि जो फॉरेस्ट है वो हम ये मानते हैं या हम ये जानते हैं कि ये जो है फॉरेस्ट जो है ये क्या कहलाते हैं, हमारे अर्थ का लंग कहलाते हैं। लंग्स मतलब एक्चुअली जो फॉरेस्ट है उसमें बहुत सारे प्लांट्स हैं और बहुत इतने सारे प्लांट हमारे अर्थ को क्या देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं, प्राणवायु जिसको हम बोलते हैं। तो ये जो होते हैं इसीलिए हम इनको लंग्स बोलते हैं। They provide the oxygen to the human population. The forest are our treasure. इसके अलावा ऑक्सीजन देने के अलावा फॉरेस्ट और किस किस चीज का रिसोर्सेज है, timber का, फ्यूल का, वुड का, fodder का, fibre का, फ्रूट का, herbal drugs का, cosmetics का, एंड ना जाने कितने raw materials जो इंडस्ट्रीज के हैं वो हमें फॉरेस्ट से मिलते हैं। A great variety of mammals and birds live in the forest. इसके अलावा बहुत सारी जो मैमल्स हैं, बर्ड्स हैं, आपके एनिमल्स हैं, ये सब किस में रहते हैं, फॉरेस्ट में रहते हैं। इवन ट्राइबल कम्युनिटीज भी फॉरेस्ट का जो है फॉरेस्ट के अंदर रहती है। ठीक है, तो ये जो सारी चीजें हैं ये फॉरेस्ट रिसोर्सेज में हमें देखने को मिलती हैं और फॉरेस्ट रिसोर्सेज कहीं ना कहीं एक तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है हमारी अर्थ का। अगर हम इसके सिग्निफिकेंस देखना चाहें कि इसके सिग्निफिकेंस क्या-क्या हैं, कि देखिए इसके सिग्निफिकेंस को हम देख लेते हैं कि भाई आखिर फॉरेस्ट के सिग्निफिकेंस क्या-क्या है। सबसे पहले इसकी बात कि ये इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस, भाई जब इतनी चीजें मिल रही हैं तो कहीं ना कहीं वो अगर उन चीजों को कोई भी मार्केट में सेल करेगा तो उसको इकोनॉमिक एस्पेक्ट तो आएगा ही, मतलब उसको पैसा मिलेगा। ठीक है, it provide a wide variety of goods and services which include food, food और फ्यूल। यानी कि ये सारी चीजें जो है जब हम बेचते हैं तो हमें आ, मतलब ये food, food और फ्यूल जो है हमें किससे मिलते हैं, फॉरेस्ट से मिलते हैं। और जब हम ये सब चीजें सेल करेंगे तो हमें पैसा मिलेगा। Forest products such as the tannin, gums, spices, waxes, honey, musk, hides and all provided by flora and fauna of the forest. Flora and fauna मतलब कि जो आपके फ्लावर और एनिमल्स हैं, मतलब कि आपके जितने भी प्लांट्स हैं उनको उन और जितने भी एनिमल्स हैं उनको मिला के हम फ्लोरा एंड फौना बोलते हैं। तो ये जो फॉरेस्ट की ये सारी जो चीजें हैं, टेनिन, गम्स, spices, इनको जब हम एज ए ट्रेडिंग करते हैं या एज ए इनको हम बेचते हैं मार्केट में, मार्केटाइज करते हैं, तो कहीं ना कहीं हमें एज ए इकोनॉमिक एस्पेक्ट बहुत ज्यादा मिलता है, यानी कि हमें पैसा मिलता है। तो ये कहीं ना कहीं हमारा प्रॉफिट है।
इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस देखें तो जब हम बात कर रहे हैं कि पेड़, यानी कि हम जब बोलते हैं ना कि प्लांट ट्री, ट्री प्लांट करिए, ट्री प्लांट करिए या ट्री लगाइए, तो क्यों ऐसा हम बोलते हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं प्लांट्स हमारे क्लाइमेट को मॉडरेट करते हैं, क्लाइमेट को मेंटेन करते हैं। तो फॉर, तो फॉरेस्ट भी यही काम कर रहा है। Forest stabilize the global climate in the significant manner by influencing the natural cycle such as the hydrological cycle, carbon cycle. तो जो हमारे फॉरेस्ट हैं ये सारे साइकिल्स को जो है मेंटेन करते हैं, ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करते हैं Photosynthesis के थ्रू। प्लांट जो हैं ऑटोट्रॉप्स हैं, हम जानते हैं, इवन यूनिट टू में हम अच्छे से डिटेल में भी पढ़ेंगे कि प्लांट जो है ऑटोट्रॉप्स हैं और कहीं ना कहीं वो बहुत, अ, जो है, अ, सोलर एनर्जी को कन्वर्ट करते हैं और केमिकल एनर्जी में, और इस, इस प्रोसेस में वो ऑक्सीजन हमारे एनवायरनमेंट को देते हैं और इससे क्या हो जाता है, global warming रिड्यूस होती है। प्रोटेक्शन ऑफ biodiversity, देखिए हमने अभी कहा कि जो फॉरेस्ट है उसमें बहुत सारे एनिमल्स जो है रहते हैं और यहाँ पर इतने सारे एनिमल्स जब रहते हैं तो ये इतने सारे वैरायटी के एनिमल्स जो हैं वो मेंटेन रहते हैं, तो कहीं ना कहीं फॉरेस्ट हमारी इस biodiversity को मेंटेन रखता है। Forests are the greater repository of the biodiversity on the land as they provide ideal condition for the survival and growth of living organism. यानी कि ये जो फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट हमारे biodiversity को मेंटेन करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Forest check the soil erosion. देखिए प्लांट जो होता है ना, प्लांट, प्लांट की जो रूट होती है ना वो सॉइल को पकड़ के रखती है। जो प्लांट है ये है ना, प्लांट की जो रूट्स होती है ना वो सॉइल को पकड़ के रखती है। अब सॉइल को पकड़ के रखने में क्या हो जाता है कि अगर कोई फ्लड भी आ रहा है, बाढ़ भी आ रही है, तो क्या हो जाता है वो नीचे, वो मिट्टी का अपर लेयर को नहीं जाने देती। तो अगर मिट्टी की अपर लेयर निकल जाती है तो उसे हम बोलते हैं सॉइल इरोजन। लेकिन जो प्लांट्स होते हैं, जो ट्रीज होते हैं, वो सॉइल के अपर लेयर को पकड़ के रखते हैं और जिसकी वजह से सॉइल इरोजन से बचा जाता है। It prevent the landslide and reduce the intensity of the cyclones and the flood. तो इसके लिए जो आपके प्लांट्स हैं, ट्रीज हैं, उनके रूट्स कहीं ना कहीं आपके cyclones, फ्लड्स इनको रोकते हैं, उनके रूट्स इन चीजों को रोकने में कैपेबल होती है। ठीक है, इसका जो थर्ड एस्पेक्ट है, थर्ड एस्पेक्ट हम देख लेते हैं कि यहाँ पर socio culture, social culture significance. देखिए हमने ये कहा है कि जो आपका फॉरेस्ट है वो फॉरेस्ट आपका कहीं ना कहीं बहुत सारी डाइवर्सिटी को मेंटेन किए हुए है एक साथ। अब यहाँ पर बहुत सारे हमने कहा कि ट्राइबल कम्युनिटीज भी रहती हैं, तो ये जो ट्राइबल कम्युनिटीज हैं इनका एक प्रॉपर सोशल कल्चर एस्पेक्ट भी है, कहीं ना कहीं ये हमारे रूट वैल्यूज को पकड़े हुए हैं। तो ये जो हमारे जो सिविलाइजेशन है, जो एंशिएंट सिविलाइजेशन है, जो बहुत पुरानी सिविलाइजेशन हैं, वो हमारे सोशल एंड कल्चरल एस्पेक्ट्स को मेंटेन किए हुए हैं। हमारे मतलब वो इस तरीके से मेंटेन किए हुए, मेंटेन करना मतलब कि, कि वो कहीं ना कहीं जैसे, अ, पुरानी जो ट्रेडिशनल है उनको बांधे हुए हैं, उनको, अ, कंजर्व किए हुए हैं।
We find the signs of the cultural bonds even in the today modern materialistic life. तो कहीं ना कहीं हमें वो सारे बॉन्ड्स और वो सारी चीजें उन फॉरेस्ट में दिखाई देती है, ट्राइबल कम्युनिटीज में दिखाई देती है। उन जो पूरा एस्पेक्ट, एक पूरा जो इकोलॉजिकल सिस्टम फॉरेस्ट में बना हुआ है वो हमें वहां पर ये सब चीजें दिखाई देती है। अब यहाँ पर एक बड़ी दिक्कत ये है कि फॉरेस्ट के साथ इश्यूज क्या हो रहे हैं, फॉरेस्ट के साथ इश्यूज हो रहे हैं डिफॉरेस्टेशन का। डिफॉरेस्टेशन के इश्यूज हो रहे हैं कि डिफॉरेस्टेशन मतलब कि removal of the forest resources due to the natural and manmade activities, जिसको हम डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट भी बोलते हैं। अब यहाँ पर फॉरेस्ट के कॉजेस क्या क्या है। सबसे पहले वही बात है कि डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट, मतलब कोई प्रोजेक्ट गवर्नमेंट कह रही है कि भाई हम यहाँ डैम बनाएंगे, हम यहाँ रोड, रोड बनाएंगे, हम यहाँ कोई hydro electric projects, hydro electric projects, road construction, dam वगैरह बनाएंगे, तो उसकी वजह से हमको जंगल काटना पड़ेगा। तो वो डेवलपमेंट का नाम है डेवलपमेंट, लेकिन हमने अपने फॉरेस्ट को तो डिग्रेड कर दिया ना। माइनिंग ऑपरेशंस, माइनिंग ऑपरेशंस जो होते हैं, माइनिंग कहाँ होती हैं, यानी कि जो खदानें होती हैं वो बहुत ज्यादा अगर उसके सराउंडिंग में जो फॉरेस्ट है उसको कट करते जाते हैं, ठीक है, जैसे माइका की आपकी माइनिंग है, खदान है, कोल है, मैंगनीज की खदान है, लाइमस्टोन की खदान है, तो ये सब जो है कहीं ना कहीं ये जहां पर खदान वगैरह का काम चलता है तो वो वहां के लोग, वो वहीं लोकल लोग रहते रहते हैं और वो जंगलों को काटते जाते हैं और उसको यूटिल, उसको जो है यूज करते जाते हैं, तो डिफॉरेस्टेशन कॉज होता है। इसके अलावा फ्यूल रिक्वायरमेंट, अब जो फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमें मिल क्या रहा है, वुड, जो कि फर्नीचर के काम में भी आ रहा है, कई लोग जलाने के पर्पज से, चूल्हा वगैरह जलाने के भी पर्पज से काम लेते हैं। तो क्या होगा, जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो सब धीरे धीरे इनको काटती जा रही है और उसको खत्म करती जा रही है। शिफ्टिंग कल्टीवेशन, शिफ्टिंग कल्टीवेशन मतलब कि कि फॉरेस्ट का पर्टिकुलर एरिया खाली किया जाता है और उसके बाद वहां पे कल्चरिंग की जाती है, वहां पर खेती की जाती है। उसके बाद क्या हुआ कि खेती की जाएगी तो फिर वहां पर उतना एरिया थोड़े दिनों तक खेती की, फिर उस एरिया को छोड़ के दूसरा एरिया खाली किया, काटा, वहां पे फॉरेस्ट काटा, जंगल काटे, पेड़ काटे और फिर वहां पर जो है नई खेती शुरू कर दी। तो इसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहते हैं, मतलब एक जगह को शिफ्ट, एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हुए, दूसरी जगह से तीसरी शिफ्ट हुए। उसके बाद forest fire, forest fire destruct the thousand of acre of forest. Forest fire जो होते हैं मतलब कि जंगल, आ, आ, आपने कभी सुना हो कि गर्मियों में जनरली होता है कि फॉरेस्ट में रबिंग से जो है जंगल के जंगलों में आग लग जाती है, तो वो जो फॉरेस्ट फायर होता है वो एकड़ के फॉरेस्ट, मतलब एकड़ के एकड़ फॉरेस्ट को खत्म करती जाती है। ओवर ग्रेजिंग, ओवर ग्रेजिंग जो है कैटल्स के थ्रू कहीं ना कहीं वो जो कल्टिवेटेड लैंड है उसको भी खराब करती जाती है। तो कहीं ना कहीं ये सारे जो चीजें हैं ये फॉरेस्ट को डिफॉरेस्टेशन का रीजन बनती है। अब कॉन्सिक्वेंसेस क्या क्या आते हैं, मतलब डिफॉरेस्टेशन हो तो रहा है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या है, मतलब उसके परिणाम क्या क्या आ रहे हैं, उसके इम्पैक्ट क्या क्या आ रहे हैं। तो देखिए उसके इम्पैक्ट ये है कि बेटा यहाँ पर इकोनॉमिक लॉस भी बहुत हो रहा है। अगर हम उसके एस्पेक्ट देखें तो देखिए इकोनॉमिक लॉस बहुत ज्यादा है, biodiversity लॉस होती है, ठीक है, destruct the habitat of the various species. हमने कहा कि फॉरेस्ट में बहुत सारे हैं लोग, बहुत सारे एनिमल्स, बहुत सारे वैरायटी के बर्ड्स रहते हैं। अगर हम ये सब काटेंगे तो उनका हैबिटेट भी लॉस होगा और एंड में उनकी, उनका जो एग्जिस्टेंस है वो खत्म हो जाएगा। Increase the rate of global warming. हमने कहा कि जो पेड़ हैं वो कहीं ना कहीं global warming को रिड्यूस करते हैं, पेड़ काटेंगे तो global warming इंक्रीज होगी। Disruption of weather pattern and the global climate. Disruption जो है, जो आपका global warming है, वेदर पैटर्न है, उसको जो है कहीं ना कहीं, अ, ये हम बोलते हैं कि पेड़ों के कटने से बहुत सारी चीजें डिस्टर्ब होती है, बहुत सारे साइकिल डिस्टर्ब होते हैं, न्यूट्रिएंट साइकिल डिस्टर्ब होते हैं, कार्बन साइकिल डिस्टर्ब होता है, सारी स-, अ, गैसेस, गैसियस साइकिल डिस्टर्ब होता है, न्यूट्रिएंट साइकिलिंग, रिसाइकलिंग डिस्टर्ब होती है। Degradation of the soil and acceleration of soil erosion. हमने अभी कहा कि जो सॉइल है, अ, उसकी अपर लेयर को प्लांट की रूट्स पकड़े रहती है, तो कहीं ना कहीं अगर हम फॉरेस्ट कट कर रहे हैं, प्लांट कट कर रहे हैं, ट्रीज कट कर रहे हैं, तो सॉइल इरोजन भी प्रमोट कर रहे हैं। Induce the, induce and accelerate the mass movement and landslide. ये जो प्लांट की रूट्स होती हैं, बड़े ट्रीज की रूट जो होती हैं, वो लैंडस्लाइडिंग को रोकने में बहुत इफेक्टिव होती है, लेकिन अगर हम प्लांट्स या रूट ट्रीज को कट कर रहे हैं तो ये चीजें भी हमें देखने को मिलती हैं। Increase the flood frequency, magnitude and severity. अगर जो है पानी को कंट्रोल करने की पावर अगर किसी में है तो वो ट्रीज के पास है, ट्रीज की रूट्स के पास है, और अगर पानी का कंट्रोल नहीं हुआ है तो वो फ्लड का फॉर्म ले लेता है, तो और उसकी कहीं ना कहीं सीवियरिटी बहुत ज्यादा भयानक हो जाती है। ब्रेक द वाटर साइकिल, अगर प्लांट्स नहीं है तो जो वाटर, वाटर साइकिल है, यानी कि पानी का इवोपरेशन होना, फिर क्लाउड बनना, फिर रेन होना यानी प्रेसिपिटेशन होना, ये साइकिल पूरा डिस्टर्ब हो जाता है। Break the nutrient cycle, break the nutrient cycle. अभी मैंने आपको बताया कि जो प्लांट्स होते हैं वो कहीं ना कहीं आपके न्यूट्रिएंट्स को रिसाइकिल करते हैं, और कहीं अगर ये चीज हटी है तो ये साइकिल भी डिस्टर्ब होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अभी आपका ये सारे इम्पैक्ट हमको देखने को मिलते हैं। अब इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या-क्या हैं, सॉरी कंजर्वेशन, हम कैसे इसको कंजर्व करके रख सकते हैं वो हम चीजें देख लेते हैं।
कि किस तरीके से हम फॉरेस्ट को कंजर्व करें और इसका मैनेजमेंट करें। तो सबसे पहले है कि यहाँ पर हम जो है नए प्लांट्स बनाएं, नए से नए ट्रीज लगाएं कि भाई जो ट्रीज हैं, plant more and more trees, और जितने ट्रीज वो कट हो रहे हैं उनको रिप्लेस कर, कहीं और रिप्लेस किया जाए, लेकिन किया जाए। ऐसा होता भी है, बट सही कभी कोई जो है डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट चल रहा है और उसमें एक्चुअली होता क्या है कि वो बताते हैं, ऑन पेपर ही बताते हैं कि हमने अगर हजार पेड़ कट किए तो हजार लगाए भी हैं, लेकिन ऐसा मतलब होता भी नहीं है और ऑन पेपर ही सारी सारी चीजें हैं। तो ये काफी जो है खराब एक एस्पेक्ट है इस चीज का। Development and alternative sources and promoting the substitute, यानी कि जो सोर्सेज हैं जैसे फ्यूल का सोर्स है, इसके अलावा जो वुड वगैरह जो सोर्सेज हैं उनकी जगह हम कुछ ऐसी चीज यूज करें कि जो ट्रीज से ना लेके हम आ, या तो हम नेचर से बना सकते हैं या तो हम लैब में बना सके या किसी तरीके से इस तरीके से सब्स्टिट्यूट लें ताकि वो कहीं ना कहीं हमारे नेचर को भी खराब ना करे और प्लांट्स ट्रीज को कटने से रोके। जैसे वुड आजकल जो है वुड फर्नीचर पहले बीच में चला था, लेकिन वुड फर्नीचर की जगह हम प्लास्टिक के फर्नीचर्स या प्लास्टिक का शीट भी यूज कर सकते हैं, या हम टाइल्स फर्नीचर भी अच्छे से यूज कर सकते हैं, तो वो चीज कर सकते हैं। Forest fire must be controlled by modern technique. कोशिश ये करनी चाहिए कि कभी अगर फॉरेस्ट फायर लग जाए, क्योंकि गर्मियों में फॉरेस्ट फायर आपको गर्मियों में ही देखने को ज्यादा मिलती है, तो क्योंकि बहुत सारे फॉरेस्ट फायर लगती क्यों है, क्योंकि जब प्लांट्स में रबिंग होती है गर्मियों में, फ्रिक्शन होता है, तो वो आग पकड़ लेती है। तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसी टेक्निक्स डेवलप करें कि वो फॉरेस्ट फायर अगर लग भी गई तो बहुत आसानी से कंट्रोल आ जाए। Over grazing by cattles must be control. Over grazing control करनी चाहिए। एक्चुअली क्या करते हैं, जो एनिमल्स के ऑनर्स होते हैं वो उनको जंगलों के जंगलों पे छोड़ देते हैं, जबकि कोशिश ये करनी चाहिए या गवर्नमेंट्स को कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म बनाने चाहिए, ग्रेजिंग प्लेटफॉर्म बनाने चाहिए कि भाई यहाँ आप अपने एनिमल्स को कट आ, जो है यहाँ पर आप अपने एनिमल्स को ग्रेजिंग के लिए ला सकते हैं, फॉरेस्ट में मत छोड़िए, ठीक है। Step should be taken by government to discourage the migration of the people in the islands from the mainland. अब कोई भी जगह जो है, किसी भी जगह को प्रोटेक्ट करने का जो मेन सोर्स है या मेन जगह है, मेन मतलब कोई भी जगह कौन प्रोटेक्ट कर सकता है, उसके लोकल लोग। और लोकल लोग कौन है जंगलों के, ट्राइबल लोग। तो ट्राइबल लोग जो है या जो विलेजर्स है वो अपने फॉरेस्ट को बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो जो विलेजर्स होते हैं वो कहीं ना कहीं अगर माइग्रेट नहीं करें या एक अपने जगह से नहीं जाए तो वो वहां की प्रॉब्लम भी बहुत अच्छे से समझ सकते हैं और उन वहीं को प्रोटेक्ट भी बहुत अच्छे कर सकते, बहुत अच्छे से कर सकते हैं। माइग्रेशन होता क्यों है? माइग्रेशन इसलिए होता है कि भाई आपको जॉब इनसिक्योरिटी है या जो है उनको एग्रीकल्चरल में उतना नहीं मिल रहा है या एजुकेशन इंस्टीट्यूट नहीं है, तो वो सारी अगर हम फैसिलिटीज डेवलप कर दें तो कहीं ना कहीं माइग्रेशन रुक सकता है, और अगर माइग्रेशन रुक सकता है तो लोकल लोग उसको बहुत अच्छे से ही संभाल सकते हैं। Education and awareness programme must be conducted, और, अ, रूटीनली जो है कुछ ऐसे प्रोग्राम्स कंडक्ट करने चाहिए कि भाई लोगों में जागरूकता आए। Strict implementation of the law of the forest conservation act. Actually होता क्या है कि जो लॉ है वो बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल है, इसीलिए सब जानते हैं कि भाई अगर हम कुछ क्राइम भी कर भी देंगे तो ज-, अगले दिन हमें जमानत पे छूट आएँगे। तो ये जो चीज है ना, ये कहीं ना कहीं अगर हम लॉज को इम्प्लीमेंटेशन करने में प्रॉपर, अ, स्ट्रिक्टनेस दिखाएँगे या बहुत स्ट्रिक्ट रूल बनाएँगे तो कहीं ना कहीं हम, अ, जो है फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट के तहत अगर अच्छे स्ट्रिक्ट रूल बनाएँगे, रूल बनाएँगे ना, तो कहीं ना कहीं ये चीजें थोड़ी कंट्रोल में आ सकती हैं। Promoting agro forestry and social forestry, इसमें क्या किया जाता है कि, अ, लोकल जो रूरल पीपल है उनका इन्वॉल्वमेंट किया जाए और उनको ये बताया जाए कि सोशल फॉरेस्ट्री का एम क्या होता है, fuel, fodder, fruit, timber and other requirement of the local people, कि भाई आपकी जो ये जो रिक्वायरमेंट है आप इस तरीके के सब्स्टिट्यूट से पूरी कर सकते हो, या गवर्नमेंट आपको ये फैसिलिटी देगी, आप चूल्हा मत जलाइए, आप एलपीजी सिलेंडर ले लीजिए। तो इस तरीके से अगर आप वहाँ पर पर्टिकुलर चीजें आप अगर देखेंगे तो कहीं ना कहीं ये चीजें रुक सकती हैं। तो ये आपका पूरा है फॉरेस्ट रिसोर्सेज के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट रिसोर्सेज की बात करेंगे। Till then bye bye, thank you.